हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे idfc first bank के अंदर जो लेटेस्ट अपडेट्स आ चुके हैं उनसे रिलेटेड, जो कंपनी के ग्रोथ के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाले हैं आने वाले समय में। ऐसे कौन से एक्टिविटीज़ idfc first bank के अंदर होने वाले हैं उसके बारे में मैं आपको डिटेल बताऊंगा और उसी के साथ कंपनी का परफॉर्मेंस भी किस तरीके से रह सकता है वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी समय हुआ है, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि मर्जर का रेशियो आया तब से स्टॉक के अंदर उथल-पुथल हमें थोड़ा ज़्यादा देखने को मिली है। इम्प्रूवमेंट के नाम पर कोई बड़ा यहाँ पर धमाकेदार परफॉर्मेंस जैसे पहले ये स्टॉक कंटिन्यू कर रहा था वैसा अभी दिखाई नहीं दे रहा है। अभी सभी निवेशक को लगता है कि इसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो क्या करना चाहिए कंपनी के अंदर, और कंपनी के जो प्रमोटर डिसीजन ले रहे हैं वो अभी फ़िलहाल सैटरडे के दिन जो बड़े अनाउंसमेंट होने वाले हैं उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर देखना चाहिए, क्योंकि आप कंपनी के शेयर होल्डर हैं या कोई लोग खरीदना चाहते हैं कंपनी के अंदर तो उनको डेफिनेटली डिटेल्स देखने के बाद अपने डिसीजन लेने में काफ़ी इजी होगा। जो अपडेट्स आए हैं वो बताना मेरा काम है और आप ज़रूर देखना, जिससे आप सभी कंपनी के बारे में जानकारी ले सकें। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर दोस्तों Kamai Ka Adda से यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना एंड कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर हो तो। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं कि idfc first bank का जो शेयर है अभी यहाँ पर एट्टी थ्री रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है और काफ़ी समय हो चुका है इसके अंदर कोई बड़ी इंप्रूवमेंट हमें दिखाई नहीं दी है। जैसे कि पाँच जो यहाँ पर दिन का चार्ट पैटर्न देखे या एक महीने का मैं चार्ट पैटर्न देखा तो सिर्फ चार परसेंट इस स्टॉक के अंदर हमें ग्रोथ दिखाई दे रही है और वो भी देखिए बहुत से अप्स एंड डाउन के साथ। जो इम्प्रूवमेंट इस स्टॉक ने हमें कंटिन्यू दिखाई वो पिछले छः महीने में बहुत ही आउटस्टैंडिंग लेवल की रही है और इसके पीछे कंपनी के जो ग्रोथ का सपोर्ट जो फाइनेंशियली परफॉर्मेंस में दिया है इसने, उसी वजह से स्टॉक की यहाँ पर इतनी अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। तो अभी यहाँ पर कौन से अपडेट इस स्टॉक को सपोर्ट कर सकते हैं ग्रोथ के लिए, मैं आपको अभी वो भी बताता हूँ। सबसे पहले जो यहाँ पर ब्रोकरेज फर्म तरफ से idfc first bank के अंदर बड़े रिकमेंडेशन आए हैं और टारगेट के साथ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आईसीआईसीआई डायरेक्ट जो यहाँ पर हम कह सकते हैं ब्रोकरेज फर्म है उनके तरफ से 86 प्लस टारगेट रिकमेंडेड किए गए हैं। और अभी देखिए जो भी रिकमेंडेशन आता है वो बहुत बार हमें ऐसा देखने को मिलता है कि रिजल्ट के बाद में वो अपने यहाँ पर टारगेट देते हैं। क्यों? क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस वहाँ पर इंक्लूड होता है और उसको देखकर ही ब्रोकरेज फर्म अपनी बात यहाँ पर रखते हैं कि हाँ, इस कंपनी में एबिलिटी है, स्टॉक ने बहुत अच्छे से अपने परफॉर्मेंस को प्रेजेंट किया और हमें यहाँ पर ये दिखाई देता है। देखिए इन्होंने बताया की पॉइंट्स क्या है और क्यों ये रिकमेंडेशन दे रहे हैं। कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, कंपनी के अंदर स्ट्रेंथ है, कंपनी का यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है हेल्दी है बोलकर वो बता रहे हैं। देखिए मैं आपको जैसे बता रहा था पूरा आर्टिकल में वही चीज़ें होती है। तो अभी बात आती है कि सर सैटरडे के दिन क्या हो रहा है और कंपनी के अंदर कौन से अपडेट आए। तो देखिए दोस्तों, IDFC first bank share drop ahead of the Saturday board meeting, board meet to consider fund raising earning. अभी यहाँ पर देखिए फंड रेजिंग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है। और अभी आप बोलेंगे सर फंड रेजिंग करने के बाद में यहाँ पर किसी भी कंपनी के अंदर इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, कंपनी में ग्रोथ होना यहाँ पर बिल्कुल दिखाई देना चाहिए, ये तो सभी के एक्सपेक्टेशन रहते हैं। बट स्टॉक के अंदर थोड़ा करेक्शन क्यों? तो देखिए फंड रेजिंग किस वे में हो रही है वो एक थोड़ा देखने लायक पॉइंट होता है। तो मैं आपको वो भी पॉइंट बताता हूँ क्या क्या हो रहा है। The bank said the proposal will be subject to approve of the shareholder at the upcoming AGM means annual general meeting along with the necessary regulatory and other clearance. और अभी यहाँ पर देखिए वो कौन सी डेट है, तो जुलाई 29 ये मीटिंग कंसीडर होने वाली है फंड रेजिंग से रिलेटेड। और अभी आपको ये मैं बताना चाहूँगा ये फंड रेजिंग कैसे हो रही है, इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर, ये फंड रेजिंग के अंदर ये बहुत बड़ा पॉइंट है। अगर डिबेंचर इशू किए होते तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। बड़ा यहाँ पर जो फंड होता है हम देखते हैं कि बाउंड्स बेचकर या यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को शेयर बेचकर भी लोग करते हैं, ऐसा भी दिखाई देता है। तो ये ऐसे इफेक्ट ज़रूर होते हैं। मार्केट पॉजिटिव वे में देखता कब है, अगर दूसरे वे से मार्केट से पैसे कलेक्ट किए गए तो वो अच्छा समझा जाता है। और इसके अंदर बहुत से रीज़न है, अभी एक्सप्लेन करते बैठ जाओ तो बहुत टाइम लगेगा, बट मैं एक बात बता रहा हूँ कि जैसे इन्होंने इक्विटी शेयर के बारे में बात कही बोलकर थोड़ा यहाँ पर करेक्शन दिखाई दे रहा है। In filing the stock exchange on Wednesday, IDFC First Bank said that its board will consider a proposal to raise fund in the next 1 year for sorry from the date of ensuring annual general meeting of the bank. Fund raise जो यहाँ सॉरी यहाँ पर फंड रेजिंग जो भी हो रही है वो एक कंपनी के आने वाले समय की पूरी तैयारी के लिए ही ये काम हो रहा है। अपकमिंग जो कंपनी ग्रोथ के लिए अपने आप को तैयारी अभी से कर कर खुद के ही बिजनेस के अंदर इम्प्रूवमेंट लाने के लिए वो ऐसे डिसीजंस ले रहे हैं। और अभी इन्होंने अलॉटमेंट भी किए हैं बहुत से शेयर इनके एम्प्लॉयज़ को, जिसे यहाँ पर ई एस ओ एस कहा जाता है। अभी इन्होंने 5,50,000 शेयर अलॉट किए हैं पिछले कुछ दिनों में, ये आप देख सकते हैं।
अभी ये जो फंड रेजिंग होगा तो इससे आप बोलेंगे कि सर क्या फ़ायदा, तो फ़ायदा भी मैं आपको बताता हूँ। कंपनी के अंदर जब भी फंड रेजिंग हो रही है वो बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए ही होती है, जिससे ये नए ब्रांचेस अपने रेवेन्यू को एक्सपांड करने के लिए, अपना जो बिजनेस है उसका यहाँ पर जो एरिया और अलग-अलग फील्ड में डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क बढ़ाने के लिए है। जैसे ये पहले होलसेल जो बैंकिंग है उसके अंदर बहुत ज़्यादा काम करते थे, अभी रिटेल बैंकिंग में आ गए हैं और अपने बिजनेस को एक्सपांड करेंगे। व्हीकल लोन्स, होम लोन्स या यहाँ पर अदर जो कैटेगरीज है लोन के उसके अंदर भी आने की कोशिश ये करते होंगे और करेंगे भी। अब जैसे जैसे हमें नंबर इसके अच्छे देखने को मिलेंगे वैसे ही हम कंपनी के बारे में और समझ सकते हैं। देखिए दोस्तों, अभी जो यहाँ पर इसके रिजल्ट है यहाँ पर हमने ज़रूर कंसिडर करने चाहिए और देखकर ही हमें आगे बढ़ना चाहिए जो भी यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट होते हैं। Thank you so much. I hope आप समझ गए क्या-क्या हो रहा है। और इसके रिजल्ट तो यहाँ पर आपने जो हर वक्त अच्छे आते हुए नज़र आए हैं और आपने देखे भी होंगे, बट मैं आपको कहूँगा इसमें एक बढ़िया टारगेट बताया गया है एक सौ यहाँ पर तेईस रुपये का भी, तो ये भी आपको याद रखकर चलना है, यानी 83 और उसके बाद में 100 प्लस इम्प्रूवमेंट आपको दिखाई दे सकती है। Thank you so much.